पूरे राश्टी इस्तर पर जो वारत सरकार ने रेल करमचारी और केंद्री करमचारियों का डिये फिरीज करने के आदेश दिये हैं और उसके साथ साथ मल्टी स्किलिंग के नाम पर जो रेलवे की संख्या है उसको आदी करने की योजना बारा लाग से छे लाग करने की योजना बनाई जा रही है फिर बॉनस एक्ट में बदलाव किया जा रहा है श्रम कानून बदल दिये गए हैं बहुत सी स्टेट में यूपी में बदल दिये हैं जो मजदूरों के हित में कानून बने थे बड़ी लंबी लड़ाई लड़ने के बाद इंटरनेशनल लेबर और्गनाईजेशन के द्वारा जो बनाए गए थे उन सब में इसलिए बदलाव किया जा रहा है कि जो पुझी पती लोग हैं व्यपारी लोग हैं भार से आकर के अपना व्यपार यहां करना चाते हैं वो यह चाते हैं कि कोई नियम कानून हो नहीं और जितना शोशन मजदूरों का कर सके दस से बारा घंटे ड्यूटी ली जाए यह सारे कारण बन रहे हैं हमने सरकार को यह कहा था कि अगर देश में आर्थिक संकट है तो हम एक दिन की दो दिन की तीन दिन की हर महीने तनखा में कटोती करा सकते हैं लेकिन यह डिये हमारा हक है यह 1960 की बहुत बड़ी इसके लिए पीछे संगर्स हुआ था अरताल हुई और उसके समझोते में हमको यह डिये प्राप्त हुआ है और इसको इतनी आसानी से हम लोग जाने नहीं देंगे इसके लिए एक तारिक से छे तारिक तक सारे संस्थानों में जागरुक सप्ता मनाया जा रहा है और फिर आठ तारिक को आठ जून को हम यह सोशल डिस्टेंसिंग के इसाब से बहुत बड़ा प्रदर्शन करने वाले हैं बुपेंद्र वटनागर जॉर्नल अध्यक्ष नॉर्थ वेस्टन रेलवे एंप्लाईज उनियन अगर आप समस्तें तीन किस्ट का मतलब तीन किस्ट का मतलब बारा परसेंट चार चार परसेंटी मानों चाहित अभी अगर नहीं का दिखना जाए तो आपको नहीं मिलने वाला काम हो जाएगा पेंशन में भी कमी आजाएगी रेड़ सामस्ता पेंशन में भी कमी आजाएगी फिर पचास परसेंट दिये होते ही कंखा में मत करने के आदेश भी है आत्मेवेतन आयोग तो वो सब नुक्सान आपको बहुत दूर गामी नुक्सान है तो मेरा नुमेदन है आप सब साथियों से फांजी के लोग हमेशा तंगर्शाली लोग रहे हैं मेरा अपना खुटका डिपार्टमेंट है मैं आपका साथी हूँ आठ तारीक को कोई कामवाम की वो मत शूचना सॉंबार है मैं आपको कह रहा हूँ सब को वहां मिलना है ठीक है ना थेंक यू अबने साथियों को भी हाई अबने अबने यह मैं झाल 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 यह जड़त झाल झाल